इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास टेंथ की एक्सरसाइज 1.2 का question number six. Question number six है explain why seven multiplied by eleven multiplied by thirteen plus thirteen and seven into six into five into four into three into one plus five are composite numbers. यानी ये नंबर्स क्या हैं? composite numbers हैं। अब देखिए, हमें पता है composite numbers कौन से होते हैं। ऐसे नंबर्स जिनके दो से ज़्यादा फैक्टर होते हैं उनको क्या बोलते हैं हम? composite नंबर बोलते हैं। और ऐसे नंबर्स जिनके दो फैक्टर्स होते हैं उनको क्या बोलते हैं हम? प्राइम नंबर्स बोलते हैं। जैसे मान लीजिए composite नंबर का एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे मान लीजिए फोर है तो फोर क्या है? एक composite नंबर है, क्योंकि फोर के फैक्टर्स क्या होंगे? एक तो इसका फैक्टर वन होगा, इसके अलावा ये टू से भी डिविजिबल है, इसके अलावा ये फोर से भी डिविजिबल है। तो फोर क्या है? अपने आप में एक composite नंबर है। प्राइम नंबर कौन से होते हैं? जैसे मान लीजिए हमारे पास में टू है, तो टू एक स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर होता है। टू के फैक्टर कौन कौन से? एक तो वन इसका फैक्टर है, इसके अलावा टू भी इसका फैक्टर है। थ्री क्या है? थ्री भी एक प्राइम नंबर है, इसके फैक्टर कौन कौन से हैं? एक तो वन है, इसके अलावा थ्री है। सेवन क्या है? सेवन भी एक प्राइम नंबर है, इसका फैक्टर क्या क्या हो जाएगा? वन हो जाएगा और ओनली सेवन, यानी इटसेल्फ। यानी जो नंबर्स जिनके, ऐसे नंबर्स जिनके फैक्टर या तो वन हो या इटसेल्फ हो, उसको हम बोलते हैं प्राइम नंबर। ऐसे नंबर्स जिनके फैक्टर दो से ज़्यादा हो, जैसे कि मान लीजिए फोर है तो इसके तीन फैक्टर निकल आए, तो इनको क्या बोलते हैं हम? composite numbers बोलते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमें यही प्रूव करना है कि ये जो नंबर्स हैं ये क्या हैं? composite numbers हैं। तो सबसे पहले हम फर्स्ट वाले पार्ट को ले लेते हैं। तो फर्स्ट पार्ट है जो हमारा, वो है seven multiplied by eleven multiplied by thirteen plus thirteen. तो देखिए इसको हम सॉल्व करेंगे, तो सॉल्व करने में क्या है, यहाँ पे देखिए थर्टीन जो है वो कॉमन आ सकता है, तो मैंने थर्टीन कॉमन ले लिया। तो थर्टीन जब हमने कॉमन लिया तो यहाँ क्या बचेगा? Seven multiplied by eleven plus यहाँ पे क्या बच जाएगा, जब थर्टीन कॉमन आ गया तो यहाँ क्या बच जाएगा हमारा? वन बच जाएगा। अब देखिए थर्टीन को हमने एज इट इज लिख लिया, सेवन का मल्टीप्लाई इलेवन में किया तो यहाँ आ जाएगा हमारा सेवेंटी सेवन प्लस रिमाइंडर क्या है यहाँ पे वन, यानी यहाँ पे बच गया हमारा one. Seventy seven plus one हो जाएगा यहाँ पे सेवेंटी एट, क्या हो जाएगा? सेवेंटी एट हो जाएगा। अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सेवेंटी एट के फैक्टर्स कर सकते हैं। तो सेवेंटी एट के फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, तो सेवेंटी एट को यहाँ लिख लेते हैं, इसके फैक्टर कर लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए सेवेंटी एट टू से डिविजिबल है तो टू से डिवाइड कर दिया हमने, टू थ्री जा सिक्स और यहाँ जाएगा एटीन, ये आ जाएगा हमारा नाइन, तो ये आ गया थर्टी नाइन। अब थर्टी नाइन थ्री से डिविजिबल है तो थ्री से डिवाइड कर दिया, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, और थर्टीन, थर्टीन से ही डिविजिबल होगा तो थर्टीन, यानी कि सेवेंटी एट के हमारे फैक्टर्स कितने आ गए, तो हम इसको लिख सकते हैं thirteen multiplied by two multiply by three multiply by thirteen. इसका मतलब ये हुआ कि ये जो नंबर है इसके फैक्टर्स जो हैं वो दो से ज़्यादा फैक्टर्स हैं, यानी थर्टीन भी इसका फैक्टर है, टू भी है, थ्री भी है। इसका मतलब ये ये नंबर क्या है, एक composite नंबर है। सेकंड वाले पार्ट को ले लेते हैं इसके को। तो सेकंड पार्ट है हमारा seven multiplied by six multiplied by five multiplied by four into three into two into one plus five. अब हम क्या करेंगे, इसमें देखिए कॉमन क्या है, तो इसमें हम फाइव को कॉमन ले सकते हैं, तो मैंने इसमें फाइव को कॉमन ले लिया। जब फाइव कॉमन लिया तो क्या बचेगा, seven multiplied by six multiplied by four, तो वो फाइव जब कॉमन लिया तो फाइव नहीं लिखा जाएगा यहाँ पे, into three into two into one plus यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा वन आ जाएगा। ठीक है, इस वाले फाइव की जगह पे यहाँ क्या आ गया, वन आ गया। अब देखिए इसको हम सॉल्व करेंगे, यानी इन सबको हम मल्टीप्लाई करेंगे, तो मल्टीप्लाई करने के बाद में आ जाएगा ये वन थाउजेंड एट, कितना आ जाएगा वन थाउजेंड एट, यानी इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो वन थाउजेंड एट आ जाएगा, और जो हमारा वन है उसको हम एज इट इज लिख लेंगे, तो हमने यहाँ एज इट इज लिख लिया, तो ये आ जाएगा हमारा वन थाउजेंड नाइन। अब देखिए यहाँ पे भी हमारे देखो इसके दो से ज्यादा फैक्टर हो गए हैं, यानी कि एक तो वन इसका फैक्टर होगा, इसके अलावा फाइव भी फैक्टर है, इसके अलावा वन थाउजेंड नाइन भी इसका फैक्टर है, यानी दो से ज्यादा फैक्टर हो गए। और दो से ज्यादा फैक्टर जब हो जाते हैं तो उस नंबर को हम क्या बोलते हैं, composite number बोलते हैं। तो यानी कि हमारा फर्स्ट नंबर भी composite number था और सेकंड नंबर भी हमारा composite number हो गया। तो इसमें आप लिखेंगे both numbers are composite numbers as they have many factors other than one, यानी कि ये दोनों नंबर्स क्या हैं, composite number हैं, क्योंकि इनके वन से भी अदर क्या है, कई सारे फैक्टर्स यहाँ पे मौजूद हैं। तो thank you for watching this video. जो बच्चे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं वो, वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो thank you for watching this video.